समुद्र या सागर पृथ्वी की सतह के 70 प्रतिशत से अधिक क्षेत्र में विस्तृत लवणीय जल का एक सतत निकाय है। पृथ्वी पर जलवायु को संयमित करने, भोजन और ऑक्सीजन प्रदान करने, जैव विविधता को बनाए रखने और परिवहन के क्षेत्र में सागर अत्यावश्यक भूमिका निभाते हैं। प्राचीन काल से लोग सागर की यात्रा करने और इसके रहस्यों को जानने की चेष्टा में लगे रहे हैं, परंतु माना जाता है कि सागर के वैज्ञानिक अध्ययन, जिसे समुद्र विज्ञान कहते हैं, का आरंभ कप्तान जेम्स कुक द्वारा सत्रह सौ अड़सठ और सत्रह सौ उन्यासी के बीच प्रशांत महासागर के अन्वेषण के लिए की गई समुद्री यात्राओं से समुद्री जल की विशेषता इसका लवणीय होना है। जल को ये लवणता मुख्य रूप से ठोस सोडियम क्लोराइड द्वारा मिलता है, लेकिन पानी में पोटासियम और मैग्नीशियम के क्लोराइडों के अतिरिक्त विभिन्न रासायनिक तत्व भी होते हैं जिनका संगठन पूरे विश्व में फैले विभिन्न सागरों में बमुश्किल बदलता है। यद्यपि जल की लवणता में भीषण परिवर्तन आते हैं, जहां ये जल की ऊपरी सतह और नदियों के मुहानों पर कम होती है, वहीं ये जल की शीतल गहराइयों में अधिक होती है। सागर की सतह पर उठती तरंगें इनकी सतह पर समीर के कारण बनती है। भूमि के निकट पर ये तरंग मंद पड़ती हैं और इनकी उच्चता में वृद्धि होती है, जिसके कारण यह अधिक उच्च और अस्थिर हो जाती है और अंततः सागर तट पर फेन के रूप में टूटती है। त्सुनामी नामक तरंगें समुद्री तल पर आए भूकंप या भूस्खलन के कारण उत्पन्न होती है और सागर के बाहर बमुश्किल दिखाई देती हैं, लेकिन किनारे पर पहुंचने पर ये लहरें प्रचंड और विनाशकारी प्रमाणित हो सकती हैं। समीर सागर की सतह पर घर्षण के द्वारा धाराओं का निर्माण करती हैं, जिसकी वजह से पूरे सागर के पानी एक धीमा परंतु स्थिर परिसंचरण स्थापित होता है। इस परिसंचरण की दिशा कई कारकों पर निर्भर करती है, जिनमें महाद्वीपों का आकार और पृथ्वी का घूर्णन शामिल है। गहरे सागर की जटिल धाराएं, जिन्हें वैश्विक वाहक पट्टे के नाम से भी जाना जाता है, ध्रुवों के शीतल सागरीय जल को हर महासागर तक ले जाती हैं। सागरीय जल का बृहत स्तर पर संचलन ज्वार के कारण होता है। दैनिक रूप से दो बार घटने वाली यह घटना चंद्रमा द्वारा पृथ्वी पर लगाए जाने वाला गुरुत्व बल के कारण घटित होती है। यद्यपि पृथ्वी सूर्य द्वारा लगाए जाने वाला गुरुत्व बल से भी प्रभावित होती है, पर चंद्रमा की तुलना में ये बहुत कम होता है। उन खाड़ियों और ज्वारनद मुखों में इन ज्वारों का स्तर बहुत अधिक हो सकता है जहां ज्वारीय प्रवाह संकीर्ण वाहिकों में बहता है। प्रशांत महासागर अद्वितीय समुद्री जीवों से भरा हुआ है, जिन्हें कई लोगों को प्रत्यक्ष रूप से देखने का अवसर कभी नहीं मिल सकता है। वैंकूवर द्वीप के आसपास का पानी न केवल राजसी समुद्री स्तनधारियों का घर है, बल्कि अन्य प्रजातियां भी हैं जो शायद इतनी सामाजिक नहीं हैं या जिन्हें पहचानना उतना आसान नहीं है। हम बहुत बहुत भाग्यशाली हैं कि हमें दुनिया में कहीं भी सबसे अधिक घनत्व वाले समुद्री स्तनधारियों में से एक मिला है और इन जानवरों की सुरक्षा के लिए यहाँ बहुत काम किया जा रहा है, समुद्री स्तनपायी जीव विज्ञानी डॉक्टर अन्ना हॉल कहते हैं। हॉल, जो अपना अधिकांश दिन समुद्र में बिताती है, सी व्यू मरीन साइंसेज में जीव विज्ञानियों, कप्तानों और तकनीशियनों की एक पर्यावरण निगरानी टीम की मालिक है।
हुआन दे फूका जलडमरूमध्य अपने अविश्वसनीय रूप से ठंडे पानी के लिए जाना जाता है, लेकिन तट से महज कुछ मीटर की दूरी पर पौधों और जानवरों की एक विशाल विविधता भी है। हॉल कहते हैं, जैसा कि यहाँ रहने वाला हर कोई जानता है, हमारा पानी अविश्वसनीय रूप से ठंडा है, लेकिन इन ठंडे पानी और जहाँ हम भौगोलिक रूप से स्थित हैं, वहाँ जीवन की प्रचुरता है। हॉल के संरक्षण में ग्लेशियर मीडिया ने प्रशांत महासागर।